Hey guys, welcome back to my channel. So finally मैंने देख ली है the girl on the train. Yes, ये फिल्म का बहुत बेसब्री से इंतज़ार हो रहा था क्योंकि it was one of the anticipated movie which was scheduled to release on 2020, but pandemic के चलते चलते ये भी फिर से netflix में मीन्स अनदर OTT platform में रिलीज़ हो रही है। तो रिलीज़ हो रही है नहीं, हो गई है एंड मैंने ये देख ली है। तो अगर आपने अभी तक ये फिल्म नहीं देखा है एंड जानना चाहते हैं कि आपको देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए एंड पूरा ऑनेस्ट अनबायस्ड review देखना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। थोड़ा सा भी मेरा एफर्ट पसंद आ जाए, हेल्पफुल लग जाए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा एंड ये वीडियो हेल्पफुल लग जाए तो सब्सक्राइब सॉरी शेयर करना मत भूलिएगा। ओ माय गॉड, इतना मिस्टेक हो रहा है आज। तो जल्दी से review शुरू करते हैं the girl on the train का। पहले डिस्कस करते हैं स्टोरी। तो स्टोरी है ये एक नुसरत नामक एक लड़की की जो कि मिसिंग हो जाती है स्टार्टिंग फिल्म में ही एंड उसका प्राइम सस्पेक्ट मतलब वहाँ से जो मतलब जो क्राइम सीन में नहीं तो जहाँ से वो गायब हुई वहाँ से मतलब पुलिस जब इन्वेस्टिगेट करती है तब पता चलता है कि मीरा कपूर नामक एक औरत जो है उसका मतलब उसके खिलाफ या उसके बहुत सारे एविडेंस मिले हैं। तो मीरा कपूर जो प्ले कर रही हैं वो Parineeti Chopra है, नुसरत जो प्ले कर रही है वो AditiRaoHydari है। तो क्या सच में Parineeti Chopra ने नुसरत को सच में मारने की कोशिश की है या कहीं गुम कर दिया है या क्या किया है एंड क्या है rest of the story film की, यही है पूरा का पूरा स्टोरी ओवरऑल। तो अब बात करते हैं हम यहाँ पे स्क्रीन प्ले की। तो देखिए, जब ट्रेलर आया था तब भी से मुझे कोई भी उम्मीद नहीं थी and to be very honest पहले से मतलब जो फिल्म अनाउंस भी होता तब से भी मुझे कोई उम्मीद नहीं थी girl on the train का। हाँ, फर्स्ट लुक जो दिख रहा था जैसे कि परिणीति का जो कि यह लेफ्ट फॉरहेड में जो चोट लगा है उसी से थोड़ा लग रहा था हाँ it might be a game changer for Parineeti because she is मतलब बहुत फ्लॉप्स है उनके, मतलब अभी दो तीन साल से उनके बहुत फ्लॉप्स जा रहे हैं फिल्म, तो उनके एक्टिंग रेंज में भी इसमें दिख सकती है क्योंकि वी हैव सीन इन हंसी तो फंसी जहाँ पे वो बहुत अच्छी एक्टिंग की है एंड उन्होंने बेसिकली ओवर शेडो कर दिया था। तो इसमें उन्होंने मतलब क्या हो सकता था, उनका एक्टिंग अच्छा हो सकता था, एक्सपेक्ट लोग कर रहे थे, मैं इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी। ट्रेलर मुझे इतना कुछ ज़्यादा इम्पैक्टफुल नहीं लगा था एंड स्टोरी में मैं बोल दूँ, अगर आपको लग रहा है कि मैं बोलने वाली हूँ कि बड़ा ही मतलब सरप्राइज़ कर दिया स्टोरी ने, नहीं गाइज, बिल्कुल सरप्राइज़ नहीं किया है ये। एंड मुझे यहाँ थ्रिलर मतलब ये सस्पेंस थ्रिलर ये जो फिल्म है, साइकोलॉजिकल थ्रिलर, यहाँ थोड़ा सा भी थ्रिलर नाम के लिए टी भी नहीं है इसका गाइस लिटरली। एंड स्टार्टिंग से एंडिंग तक कहीं पे भी थ्रिलिंग नहीं है। हाँ, एक्सेप्ट लास्ट के फिफ्टीन मिनट्स जहाँ पे स्क्रीन प्ले थोड़ा फास्ट हो जाता है क्योंकि स्टार्टिंग से ही स्क्रीन प्ले बहुत स्लो है, आपको मोनोटोनियस लगेगा। एंड अगर आपने हॉलीवुड वाली देखी तो आपको वो कैसे लगी प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिएगा। To be very very honest मैंने नहीं देखा है हॉलीवुड वाला एंड मैं सिर्फ बॉलीवुड का ही देखी हूँ, तो बॉलीवुड का ही मतलब मैं बोल रही हूँ। तो अगर हॉलीवुड का आपने देखा है एंड बॉलीवुड का भी देखा है तो वो उस दोनों में क्या ज़मीन आसमान का फ़र्क है या नहीं है, क्या सिमिलरिटीज़ एंड क्या डिसिमिलरिटीज़ है, वो भी comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिएगा, क्योंकि it is official remake of that film and book से इंस्पायर है जो कि सेम नेम पे है। तो मुझे क्या फील हुआ ना कि यहाँ पे राइटिंग जो बहुत ही पुअर है, बहुत ही डल है एंड फास्ट स्क्रीन प्ले अगर होता भी, थ्रिलर नहीं होता तो हाँ ठीक है, आपको एंगेज रख रहा है तो आप देखोगे भी नहीं, नहीं, लेकिन 10-15 मिनट में ही पता चल रहा है कि भाई ये मुझसे नहीं हो सकता, मैं नहीं देख सकता। सिर्फ दो घंटे की फिल्म है गाइस, दो घंटे की भी नहीं है, उससे पहले ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन फिर भी आपको लगता है भाई ये फिल्म तो मेरे बस का नहीं है, मैं नहीं देख पाऊंगा, ऐसा टाइप का फील होता है। तो ओवरऑल बोलूँ तो screen play is very dull, thrilling, suspense सिर्फ नाम के लिए, साइकोलॉजिकल थ्रिलर सिर्फ नाम के लिए, कोई थ्रिलिंग मोमेंट्स नहीं है। आपके रोंगटे खड़े हो जाने चाहिए थे, आपको ऐसा लगना चाहिए था भाई ये क्या हो गया। सिर्फ एक एक सीन नहीं, एक मूवमेंट है जैसे मुझे लगा, लेकिन इतना भी बहुत चक्कर नहीं, बस अच्छा ऐसा हो गया, जैसे कि देखते हैं अच्छा ऐसा हुआ, ऐसा टाइप का ही मेरा एक्सप्रेशन था, अदरवाइज कुछ भी नहीं था गाइस। तो स्क्रीन प्ले is very dull. तो अब बात करते हैं हम यहाँ कास्ट के काम की। तो Parineeti Chopra जो कि मीरा कपूर का किरदार प्ले कर रही हैं, she is playing a divorced alcoholic, मतलब बहुत ही क्या कबीर सिंह लाइट बन चुकी है, हमेशा पिए जा रही है पिए जा रही है, काम नहीं कर रही। कबीर सिंह तो काम भी कर रहा था भाई, पी के भी उसने ऑपरेशन कर लिया, लेकिन ये मैडम पी ही रही है एक साल से। एंड हमेशा क्या उसे कहते हैं, हमेशा जाती रहती है, घूमती रहती है, पता नहीं पैसे कहाँ से आए <laughs> मुझे भी नहीं पता। To on the serious note, उनका काम एक्चुअल में पार्ट्स में ही वो शाइन करती है। यस, उनका इमोशनल सीन जो है एक लास्ट uh, मतलब एक सीन है बाथरूम सीन में जो वो रोती है, और एक लास्ट में जो एक हारिया सॉन्ग है जो उनका अनप्लग वर्जन है जो नेहा कक्कर वाला गाए हैं, तो वो वाला में थोड़ा सा वो जो जब रोती है तब वहाँ पे बहुत अच्छा है, उनका इमोशनल जो पार्ट है वो बहुत अच्छा है। एंड रेज, जब उन्होंने गुस्सा एंगर दिखाया, एग्रेशन दिखाया, वहाँ पे भी उनका एक्टिंग बहुत ही अच्छा। अदरवाइज सब में बहुत मोनोटोनियस है guys. And to be very honest, मुझे ऐसा लगता है कि परिणीति को फिर से अपने स्किल्स पे काम करना चाहिए गाइज। उनकी भी इतनी भी गलती नहीं है because the मतलब the screen play is very dull यार। सो आपको उनको देख के भी ये फील होता है कि भाई कोई बात नहीं, ये लड़की ठीक है, जितना उन्हें मिला उन्होंने कर रही है, वो बचाने की कोशिश कर रही है, लेकिन यहाँ स्क्रीन प्ले भी तो बहुत डल है। तो उनका काम यहाँ पे जितना मतलब जैसे मैंने बोला कि एंगर में एंड वो इमोशन में बहुत अच्छी है, अदरवाइज सब पे फ्लैट ही है। तो अब बात करते हैं KirtiKulhari की, जो कि एक इंस्पेक्टर कौर का किरदार प्ले कर रही हैं, तो उनका काम भी यहाँ पे ठीक ठाक ही है, उन्हें जितना मिला उन्होंने ठीक ठाक ही किया है। एंड अब बात करते हैं AditiRaoHydari की, जो कि नुसरत का किरदार प्ले कर रही है, तो उनके पास इतना ज़्यादा कुछ था नहीं करने को। She is playing like दरी सहमी बेचारी टाइप ऑफ कैरेक्टर ओनली, फिर भी उनका इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं था, उतना मतलब क्या उसे कहता है, इतना डेप्थ नहीं था कैरेक्टर में, बिकॉज उनका कैरेक्टर ही ऐसा था, तो उनने भी जितना मिला उन्होंने ठीक ठाक किया है। लेकिन यहाँ पे जो शो स्टील कर जाते हैं, जो अपना गहरा छाप छोड़ जाते हैं, वो है AvinashTiwary। Yes, he is playing the means like ex husband of Meera Kapoor, Shekhar का किरदार प्ले कर रहे हैं। मीरा कपूर मतलब Parineeti Chopra के एक्स हस्बैंड का किरदार प्ले कर रहे हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट, उनका जब लास्ट में आप एक्टिंग देखोगे भाई, ब्रिलियंट एक्टिंग है। लास्ट के 15-20 मिनट देखोगे ब्रिलियंट एक्टिंग है। जब उनका, uh, what you can say confession नहीं तो व्हाट यू कन्फ्रंटेशन होता है मीरा कपूर से, उस टाइम उनकी एक्टिंग देखने लायक है गाइज। एंड यही एक इंसान है जो कि अपने फिल्म को थोड़ा सा बचाने की कोशिश करते हैं लिटरली। एंड पूरे फिल्म में इनका एक्टिंग इतना अच्छा, इतना नेचुरल है, इतना इम्पैक्टफुल है ना कि आपको लगता है भाई, आपको बस यही फील होता है कि भाई ये इंसान को किसी भी गोबर टट्टी फिल्म में रख लो ना, वो अपना काम जानता है ये बंदा। And he can means like he will do his job and he, he would give his 100%। तो यहाँ पे उन्होंने 100% दिया है एंड वो एक्चुअल में बहुत टैलेंटेड है। तो I want to see him in more films in main leads and actual में इनका काम बहुत ही अच्छा लगा। तो अब बात करते हैं हम यहाँ सिनेमेटोग्राफी की। तो देखिए सिनेमेटोग्राफी मुझे यहाँ पे थोड़ी अच्छी लगी as compare to screen play, क्योंकि बहुत सारे लंदन में पूरा का पूरा फिल्म शूट हुआ है, वहाँ के बहुत अच्छे अच्छे लोकेशन, बहुत अच्छे अच्छे मतलब कैमरा वर्क हुआ है, मुझे ऐसा लगता है। एक्ट मतलब as compare to screen play cinematography is far better. तो सिनेमेटोग्राफी एक प्लस पॉइंट है इस फिल्म का। तो अब बात करते हैं हम यहाँ पे डायरेक्शन की। तो RibhuSenGupta का जो डायरेक्शन है वो कुछ भी मतलब इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। इन्होंने ही लिखा है स्टोरी को भी, तो इनका राइटिंग भी बहुत ही डल है गाइज लिटरली। एंड डायरेक्शन भी कुछ भी इतना अच्छा नहीं है कि मैं कुछ भी बोलूँ। स्टार्टिंग में ही ये बांध नहीं पाते ऑडियंस को, वही एक डिमेरिट हो गया। क्योंकि स्टार्टिंग में जब एक सॉन्ग आता है, मैं नहीं बताऊंगी, लेकिन वो सॉन्ग आता है उसके बाद भी मतलब आपको इतना ज़्यादा एंगेजिंग नहीं लगता, बस ठीक है देख रहे हैं तो देख रहे हैं। एंड थ्रिलिंग मोमेंट ऐसा कुछ आना चाहिए था, वैसा कुछ दिखाया नहीं है। एंड ऐसा एक सीन दिखाया भी है तो आपको थ्रिलिंग लगता नहीं है। तो राइटिंग यहाँ बहुत ही पुअर है, डायरेक्शन भी बहुत ही पुअर है। तो अब तो रिव्यू खत्म हो जाता है, बात करते हैं हम रेटिंग्स की। देखिए I will say that this film is one time watch only. It it doesn't have any thrilling moment guys. And अगर आप सोच रहे हो कि आपको एक बहुत अच्छा साइकोलॉजिकल थ्रिलर देख रहे हो तो ऐसा कुछ नहीं है। एंड मैंने बहुत सुना है एमिली ब्लंट, जो कि हॉलीवुड वाला जो the girl on girl on the train है, उन्होंने बहुत अच्छी एक्टिंग की थी और they are comparing Parineeti Chopra with her acting skills and बहुत लोग डिसअपॉइंट हो रहे हैं। तो मैं बस यही बोल सकती हूँ कि मैंने देखा नहीं है। एंड अगर हम लोग उनका इनका कंपेयर करें तो वह वैसे भी हमें डिसअपॉइंटमेंट लगेगा ही, लेकिन मुझे भी ऐसा फील हुआ क्योंकि मैंने सिर्फ ट्रेलर देखा था एमिली ब्लंट का, तो Emily Blunt is looking more natural and Parineeti Chopra is like ठीक है, वो मतलब काम चलाओ टाइप ऐसे ही लग रही है। मैं एक्चुअल में ज़्यादा मतलब what you can say, I am not मतलब साउंडिंग रूड, आई थिंक मतलब रूड लग रहा होगा, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि मैं जो बोल रही हूँ सच ही है, क्योंकि ट्रेलर पे जज नहीं किया जा सकता, लेकिन क्या कर सकते, मुझे जो फील हुआ मैंने बोला। तो मैं इसे रेट करूँगी 3 स्टार्स आउट ऑफ 5 स्टार्स। कैसी लगी आपको ये रिव्यू प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। पसंद आ गई तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलूंगी बहुत जल्द एक नए रिव्यू में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।